नमस्कार, doordarshan uttarakhand देखने वाले सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। आपके साथ मैं हूं संध्या सेमवाल। दर्शकों, आज के हमारे कार्यक्रम रोजगार समाचार, जिसके अंतर्गत हम चर्चा करते हैं विभिन्न विभागों द्वारा जारी की गई विज्ञप्तियों के बारे में, जो जारी की जाती है केंद्र और राज्य सरकारों द्वारा। तो चलिए बात करते हैं आज की पहली विज्ञप्ति के बारे में। इंडियन नेवी द्वारा अग्निवीर SSR के अंतर्गत भर्तियां निकाली गई हैं, जिसके लिए कुल पद है एक हजार तीन सौ पैंसठ। शैक्षणिक योग्यता जिसके लिए इंटरमीडिएट निर्धारित की गई है। आवेदक जिनकी जन्मतिथि 1 नवंबर 2002 से 30 अप्रैल 2006 के बीच हो, आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने की अंतिम तिथि है 15 जून 2023। अधिक जानकारी के लिए आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट join Indian navy dot G O V dot in पर विजिट कर सकते हैं। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया द्वारा रेगुलर बेसिस और कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर स्पेशलिस्ट कैडर ऑफिसर के पदों पर भर्तियां निकाली गई हैं, जिसके लिए कुल पद है सत्तावन। शैक्षणिक योग्यता और आयु सीमा का निर्धारण हर एक पद के लिए अलग-अलग किया गया है। आवेदन करने की अंतिम तिथि है 5 जून 2023। अभ्यर्थी इनकी ऑफिशियल वेबसाइट S B I dot C O dot in पर विजिट कर सकते हैं। यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन द्वारा एनडीए और एनए एग्जाम के अंतर्गत भर्तियां निकाली गई हैं, जिसके लिए कुल पद है तीन सौ पिचानवे। आवेदन करने के लिए आवेदक को स्कूली शिक्षा के टेन प्लस टू पैटर्न से बारहवीं पास या भौतिकी और गणित के समकक्ष होना जरूरी है। साथ ही आवेदक की उम्र 2 जनवरी 2005 से कम और 1 जनवरी 2008 से अधिक नहीं होनी चाहिए। आवेदन करने की अंतिम तिथि है 6 जून 2023। अधिक जानकारी के लिए आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट U P S C dot G O V dot in पर विजिट कर सकते हैं। एनएचपीसी लिमिटेड द्वारा वेल्डर, इलेक्ट्रीशियन, फीटर, कारपेंटर और विभिन्न पदों पर भर्तियां निकाली गई हैं, जिसके लिए कुल पद हैं 25। आईटीआई पास सभी आवेदक आवेदन कर सकते हैं। 18 से 30 वर्ष आयु सीमा निर्धारित की गई है। आवेदन करने के लिए अंतिम तिथि है 31 मई 2023। अधिक जानकारी के लिए आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट N H P C dot N I C dot in पर विजिट कर सकते हैं। संघ लोक सेवा आयोग द्वारा कंबाइंड डिफेंस सर्विसेज के अंतर्गत विज्ञप्तियां जारी की गई हैं, जिसके लिए कुल पद हैं तीन सौ उनपचास। शैक्षणिक योग्यता और आयु सीमा का निर्धारण हर एक पद के लिए अलग-अलग किया गया है। जिन आवेदकों की आयु 20 से 25 वर्ष है, वे सभी भारतीय सैन्य अकादमी एवं भारतीय नौसेना अकादमी के लिए आवेदन कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त जिन आवेदकों की उम्र 20 से 25 वर्ष है, वे सभी भारतीय वायुसेना के लिए आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने की अंतिम तिथि है 6 जून 2023। अभ्यर्थी इनकी ऑफिशियल वेबसाइट U P S C dot G O V dot in पर विजिट कर सकते हैं।
टीएचडीसी द्वारा इंजीनियर ट्रेनी के पदों पर भर्तियां निकाली गई हैं, जिसके लिए कुल पद है बावन। शैक्षणिक योग्यता जिसके लिए बीई, बीटेक और बीएससी इंजीनियरिंग निर्धारित की गई है। ओबीसी वर्ग के लिए अधिकतम 33 वर्ष और एससी एसटी के लिए 35 वर्ष आयु सीमा रखी गई है। आवेदन करने की अंतिम तिथि है 6 जून 2023। अधिक जानकारी के लिए आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट thdc.co.in पर विजिट कर सकते हैं। इसरो एनआरएससी द्वारा ग्रेजुएट और टेक्नीशियन अप्रेंटिस के अंतर्गत भर्तियां निकाली गई हैं, जिसके लिए कुल पद हैं सत्तर। शैक्षणिक योग्यता और आयु सीमा का निर्धारण हर एक पद के लिए अलग अलग किया गया है। आवेदन करने की अंतिम तिथि है 2 जून 2023। अधिक जानकारी के लिए आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट isro.gov.in पर विजिट कर सकते हैं। इंडियन नेवी द्वारा अग्निवीर एमआर के पद पर भर्तियां निकाली गई हैं, जिसके लिए कुल पद है 100। शैक्षणिक योग्यता जिसके लिए हाई स्कूल और संबंधित विषय में डिप्लोमा का होना रखा गया है। मैट्रिक पास वो युवा जिनकी जन्मतिथि 1 नवंबर 2002 से 30 अप्रैल 2006 के बीच हो, आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने की अंतिम तिथि है 15 जून 2023। अधिक जानकारी के लिए आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट join Indian navy dot G O V dot in पर विजिट कर सकते हैं। एसएसबी द्वारा एएसआई ग्रुप सी के अंतर्गत विज्ञप्तियां जारी की गई हैं, जिसके लिए कुल पद हैं 30। शैक्षणिक योग्यता जिसके लिए इंटरमीडिएट, डिप्लोमा और संबंधित विषय में डिग्री का होना रखा गया है। 20 से 30 वर्ष के सभी युवा आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने की अंतिम तिथि है 10 जून 2023। आवेदक इनकी ऑफिशियल वेबसाइट ssb.gov.in पर विजिट कर सकते हैं। स्टाफ सिलेक्शन कमीशन द्वारा कंबाइंड हायर सेकेंडरी लेवल के अंतर्गत भर्तियां निकाली गई हैं, जिसके लिए कुल पद हैं 1600। इंटरमीडिएट या किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड से समकक्ष परीक्षा पास सभी युवा आवेदन कर सकते हैं। 18 से 27 वर्ष आयु सीमा निर्धारित की गई है। आवेदन करने की अंतिम तिथि है 8 जून 2023। अधिक जानकारी के लिए आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट ssc.nic.in पर विजिट कर सकते हैं। तो दर्शकों, ये थी आज की हमारी रोजगार से संबंधित कुछ विज्ञप्तियां। उम्मीद करते हैं आज का हमारा ये अंक आपके भविष्य को लेकर जानकारी प्रद होगा। कार्यक्रम से जुड़ी कोई भी राय या जानकारी अगर आप हमारे साथ साझा करना चाहते हैं तो आप हमारे YouTube चैनल DDuttarakhand को सब्सक्राइब कर जुड़ सकते हैं। अब मुझे यानी संध्या सेमवाल को अभी के लिए दीजिए इजाजत। जल्द मुलाकात होगी रोजगार समाचार के एक और नए अंक में रोजगार संबंधी कुछ और नई विज्ञप्तियों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।